नमस्कार दोस्तों, Maa Meyer Rannaghar पर आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं गाजर का हलवा। ये एक tasty instant pot dessert recipe है। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम एक पैन में ले ले रहे हैं 500 ml full fat milk. यहाँ पर फ्लेम ऑफ है और यहाँ पर हम गाय के दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अब हमने फ्लेम को ऑन कर दिया है और अब हम इस दूध को एक क्विक बॉयल आने देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने ले ली है 500 ग्राम धोए हुए गाजर और अब हम इनके एजेस को कट कर ले रहे हैं। आज हम आप सबके साथ एक बोनस रेसिपी भी शेयर करने वाले हैं, तो इसलिए आप वीडियो के एंड तक बने रहें। तो देखिए यहाँ पे हमने कैरेट्स के एजेस को कट कर लिया है और अब हम इन्हें ग्रेट कर ले रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने गाजर को ग्रेट कर लिया है और यहाँ पर हमने गाजर को पहले छीला नहीं था, हमने डायरेक्टली इसको ग्रेट कर लिया है। पर अगर आप चाहें तो गाजर को छीलने के बाद इसको आप ग्रेट कर सकते हैं। तो देखिए हम इसी तरीके से सारे कैरेट्स को ग्रेट कर ले रहे हैं और देखिए यहाँ पर मिल्क में भी बॉयल आ चुका है। अब हम इस दूध को इसी तरीके से मिक्स करते हुए आधा कर लेंगे। यहाँ पर हमने फ्लेम को मीडियम रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो दूध है ये अमाउंट में आधा हो चुका है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर दे रहे हैं और अब हम इस दूध को एक बोल में निकाल लेंगे। अगर आप Maa Meyer Rannaghar पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर इस फैमिली का मेंबर बन जाएं। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं हमारी बोनस रेसिपी। उसके लिए हम सेम पैन में ऐड कर दे रहे हैं 500 ml milk और अब हम फ्लेम को ऑन कर दे रहे हैं और अब हम कंटिन्यूसली मिल्क को मिक्स करते हुए इसको अमाउंट में आधा कर लेंगे। यहाँ पर हमने फ्लेम को लो रखा है और आज की बोनस रेसिपी मावा की है। तो देखिए यहाँ पर जो दूध है वो गाढ़ा हो चुका है और ये अमाउंट में भी बहुत रिड्यूस हो चुका है। आप देख सकते हैं कि हमारा मावा बिल्कुल रेडी है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर दे रहे हैं और अब हम इस मावा को निकाल लेंगे। हम इस मावे को गाजर के हलवा की रेसिपी में यूज़ करेंगे, पर अगर आप चाहें तो आप मार्केट का भी मावा इस्तेमाल कर सकते हैं। पर देखिए यहाँ पर हमने बहुत इजीली घर पे मावा बना लिया है। तो देखिए अब हमने गैस स्टोव पर एक पैन रख दिया है। पैन गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल दे रहे हैं एक बड़े चम्मच देसी घी। अब हम इस घी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर घी मेल्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल दे रहे हैं हमारा ग्रेट किया हुआ गाजर। यहाँ पर हमने फ्लेम को मीडियम रखा है। गाजर को ऐड करने के बाद अब हम सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे दिखाए गए स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो आपका गाजर का हलवा भी बहुत टेस्टी बनेगा। तो देखिए यहाँ पे हमने सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे 7 से 8 मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढककर कुक करेंगे। तो देखिए लगभग 8 मिनट हो चुके हैं। तो अब मैं लिड को उठा दे रही हूँ।
आप देख सकते हैं कि गाजर थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो अब हम सब कुछ फिर से अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। तो देखिए, सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं दूध, जिसको हमने अमाउंट में आधा कर लिया था। अब हम फिर से इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। तो देखिए, यहाँ पे हमने सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसमें डाल दे रहे हैं एक तिहाई कप चीनी और अब हम फिर से इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। यहाँ पर आप मिठास को अपने पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब हम इस हलवे को छः से सात मिनट मीडियम फ्लेम पर ओपन एयर पे कुक कर रहे हैं। छः से सात मिनट हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल दे रहे हैं दो छोटी इलायची के बीज का पाउडर और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। अब हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं हमारा तैयार किया हुआ मावा और अब हम फिर से इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, हमारा जो गाजर का हलवा है, ये रेसिपी हमारी लगभग तैयार है। अब हम इस रेसिपी में कुछ फाइनल टचेस देने वाले हैं, जिसके वजह से एक डिश टेस्टी तो बनेगी ही, साथ में और भी रिच हो जाएगी। तो अब हम इसमें डाल दे रहे हैं एक बड़े चम्मच चॉप किया हुआ काजू और एक बड़े चम्मच चॉप किया हुआ बादाम और डाल दे रहे हैं एक बड़े चम्मच किशमिश। और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। तो दोस्तों देखिए, हमारा गाजर का हलवा बनकर बिल्कुल रेडी है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर दे रहे हैं और अब हम इस गाजर के हलवे को सर्व कर देंगे। दोस्तों, आप ऑब्ज़र्व कर सकते हैं कि ये गाजर का हलवा कितना टेम्पटिंग बना है। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करके हमसे आपका एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि इस चैनल की नई वीडियोस की अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे और हम आपके लिए न्यू recipes लेकर आ सकें। और अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करें। इस पूरी रेसिपी को देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।